हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Infinix Note 10 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फोन स्लो चार्ज होता है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा ये वाला, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका mobile phone automatic switch off हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि देखिए आपको ना कुछ बातों का ध्यान रखना है। कभी भी आप अपने मोबाइल फोन को चार्ज करते हैं ना, तो मोबाइल फोन को चार्ज करने के लिए आपको हमेशा अपने फोन के साथ वाला चार्जर आपको यूज करना है। कभी कभार ऐसा होता है हम किसी भी दूसरे मोबाइल फोन का चार्जर यूज कर लेते हैं अपने फोन को चार्ज करने के लिए, इस, <coughs> इससे हमारा फोन जो है ना स्लो चार्ज होता है, क्योंकि देखिए दूसरे मोबाइल फोन का जो चार्जर होता है ना वो हमारे फोन को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाता है, इस कारण हमारा फोन स्लो चार्ज होता है। इस बात का ध्यान रखना है। एक बात और ध्यान रखनी है, कभी भी आप अपने फोन को चार्जिंग पे लगाते हैं तो मोबाइल फोन को चार्जिंग पे लगा के अपने फोन को इस्तेमाल नहीं करना है, इससे भी मोबाइल फोन जो है ना स्लो चार्ज होता है, ठीक है ना। ये छोटी छोटी बातें आपको ध्यान में रखनी है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का है ना सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको इस सिस्टम अपडेट का ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ये ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में कंटिन्यू का बटन टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल कुछ भी लिखा हुआ दिखाई देता है यहाँ पे, तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो चार्जिंग पोर्ट होता है ना, जहां पर आप अपने चार्जर का केबल अपने फोन से कनेक्ट करते हैं, तो मोबाइल फोन का चार्जिंग पोर्ट आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, मोबाइल फोन के चार्जिंग पोर्ट में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण मोबाइल फोन स्लो चार्ज होता है। तो ध्यान रखिएगा, मोबाइल फोन के चार्जिंग पोर्ट को हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो चार्जिंग पोर्ट के अंदर के पार्टिकल्स डैमेज हो सकते हैं और फोन का चार्जिंग पोर्ट बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, इसमें आपको नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर सबसे नीचे erase all data factory reset का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले कर रहे हैं, उसके बाद मोबाइल फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे, इससे आपके फोन की स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहां पर आपको चले जाना है, अपना मोबाइल फोन वहां पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपका मोबाइल फोन स्लो चार्ज हो रहा है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।